हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? तो स्वागत है आपका आज Renus kitchen में। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही फटाफट और बहुत ही सिंपल तरीके से बनने वाले नाश्ते की रेसिपी।
इसे हम लोग रोटी से बनाने वाले हैं, जो बहुत टेस्टी लगता है खाने में।
अगर आपके पास सुबह की रोटी या फिर रात की रोटी बची हो तो आप उस रोटी से भी इसे बना सकते हैं। तो चलिए फिर इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो रोटियाँ ली है। अब हम इसे चाकू से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। आपके पास अगर पूरियाँ हो रोटी की जगह तो आप पूरी का भी नाश्ता सेम तरीके से बना सकते हैं, वो भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो मैंने रोटी के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब गैस पर एक कढ़ाई गरम करने के लिए रखेंगे और उसमें तीन टेबलस्पून तेल डालेंगे और तेल को गरम होने दें। तेल जब गरम हो जाए तो उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को अच्छे से भुनने देंगे। जब जीरा अच्छे से तड़क जाए तो इसमें एक बारीक मिर्च कट करके डालेंगे और उसी के साथ एक बड़े साइज़ का प्याज हम लोग इसमें बारीक कट करके डाल देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे, लगभग एक से दो मिनट तक। जब प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो एक छोटे साइज़ का टोमेटो इसमें कट करके डालेंगे और इसे हल्का सा सॉफ्ट होने तक अच्छे से भून लेंगे। प्याज और टमाटर को अच्छे से भून लेने के बाद इसमें एक चम्मच लहसुन की पेस्ट डालेंगे। लहसुन की पेस्ट को हम लोग आधे मिनट तक भून लेंगे और फिर हम इसमें मसाले डालेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के करीबन हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हमने इसमें पहले हरी मिर्च भी डाली है तो आप उस हिसाब से इसमें लाल मिर्च पाउडर डालें और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। और अब इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। और अब इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक, मैंने इसमें आधा चम्मच नमक डाला है। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर ले और एक उबाल आने का वेट करें। जब पानी में एक उबाल आ जाए तो इसमें काट कर रखी हुई रोटी के टुकड़े डाल दें और इसे मिक्स कर दें। और अब इसमें आधा चम्मच के करीबन गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और मिक्स कर देंगे और उसके बाद फिर हम इसे ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक पकने देंगे। दो से तीन मिनट बाद आप देख सकते हैं रोटी कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो इसी कंसिस्टेंसी का होने तक इसे पकने देना है और अब इस पर हरा धनिया डालकर इसे गर्मा गर्म सर्व करें। ये जो नाश्ता है ये गर्मा गर्म खाने में ही बहुत अच्छा लगता है। तो रेडी है हमारा दस मिनट में बनने वाला rotikanasta। आप इस नाश्ते की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।
और अब हम इस पर दो चम्मच देसी घी डालकर इसे सर्व करेंगे। देसी घी डालने के बाद ये नाश्ते का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। आपको अगर देसी घी पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने ये नाश्ता बच्चों के लिए बनाया है तो आप इसे देसी घी डालकर ज़रूर दें। और आज की अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।